हेलो दोस्तों कैसे आप साथ सभी के स्वागत है हमारे एक और ने वीडियो में दोस्तों तो यार आज के वीडियो में यार काफी सारे फोन्स के बारे में आप सभी को जो इन्फोर्मेशन दूंगा जिनको यार रिसेंटली जो नेक्स्ट अपडेट है MIUI का जैसे कि MIUI 12.5 और काफी सारा जो दूसरे अपडेट्स उनके बारे में जो है memang इन्फोर्मेशन आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूं काफी सार जो फोन है जो इसको अपडेट रिसेंटली रिसिइब हुआ है इंडिया में सारे सा जो है video का लास्ट मैं मैं आपको ये भी बताँगा कि जो जो रीमेनिंग फोन जरफ देखने को नहीं मिल है उनको यर.'' कब अब्डेट देखने को मिले जाएगा अगस्त महीना में उडिप्डेट कॉं-कॉन सा फोन को देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Poco का जो X3 वाला वेडियन्ट है उसे 12.5.1.0 का जो ग्लोबल स्टेबल अपडेट है वो फाइनली रिलीस कर दिया गया है दोस्तों यह काफी एक बड़ा न्यूस है सारे Poco फैंस के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपके पास Poco का X3 है तो जरूर से मुझे कमेंट सेक्शन में बताईए कि आप फिलाल जो कौन सा अपडेट है जिसों आपको सबसे अच्छा लगा है और रिजेंटली आप अभी कौन सा अपडेट अपने फोन में यूज़ कर रहे हैं जरूर से मुझे कमेंट करके बताईए गा दोस्तो बात करते हैं नेक्स्ट फोन की तरफ तो यहाँ पे जो है पोको सीरीस के लिए एक और बढ़िया गुड नीव से यहाँ पे पोको का X2 है उसके लिए भी इंडिया का stable update यहाँ पे launch होगी है यह proper जो इंडिया update आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है और सारे साथ जो है अगर बात करें इसमें सारा changes का क्या क्या दिया हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारा features आपको इस update में देखने को मिलता है security patch को जो है increase करके June 2021 का कर दिया गया है दोस्तो और सारे सार आपको optimization देखने को मिलता है यानि कि आपको मालूम यह phone का जितना भी lagging experience उसको ठीक कर दिया गया है सारे सार जो battery level में optimization है camera level में optimization है वो सब जो है आपको इस update में देखने को मिलता है और यह सारा जितना भी आपको features देखर अपने screen में यह सारा add होके आपको मिल जाता है दोस्तो तो यह काफी एक बड़ी update है दोस्तो Poco X2 users के लिए ज़रूर सियार मुझे comment करके बताईए आपको यह update receive हुआ है कि नहीं हुआ है अगर नहीं होते हैं आपको यह update receive तो अब एप्रॉक्सिमेट जो है टू वीक्स का अंदर अदर आपको यह update जरूर से मिल सकता है उससे पहले भी मिल सकता है दोस्तो update का actually कोई ठीकाना नहीं है शामी जब तब जो roll out करते रहता है तो जरूर से यार बने रही है अपडेटर एप के साथ आप जो चेक करते रहेगा तो आपको जरूर से जो update मिल जाएगा दोस्तो बात करें Redmi Note 9 सीरीस के बारे में तो यहाँ पे जो Redmi का Note 9D है उसके लिए रिसेंटली यहाँ पे एक नया update आया हुआ आप यहाँ पे देख सकते हैं MIUI 12.5 का यह update है 12.5.4.0 का version नमबर है और Android 11 के साथ जो आपको यह update देखने को मिल जाता है दोस्तो और फाइनल दोस्तो अभी बात करेंगे Redmi का 7A की तरफ तो यहाँ पे Redmi का 7A के लिए भी एक और update एवेलेबल होगी है 12.5.1.0 और इसके साथ जो आपको Android 10 देखने को मिलता है लेकिन यार main interesting बात तो यह है कि Redmi का 7 है काफी demand में था काफी लोगों ने बोला कि Redmi का 7 सीरीज है उसको update कब तक मिलेगा मैक्सिमम चांसे यह है कि अगर आप Redmi का Note 8 सीरीज, 7 सीरीज और 9 सीरीज यूज़ कर रहे है और आपको अभी तक 12.5 का जो update वो देखने को नहीं मिला तो ज़रूर से अगस्ट महिना में चांसे से है कि आपको जो है update मिलने लग जाएगा दोस्तों फिलाल यार यह वीडियो को यह तक एंड करते हैं कोई भी questions और queries तो ज़रूर से आप comment कर सकते हैं मैं जो कोशिच करूँगा आपके comment का reply देने का बबाई दोस्तों and take care